नालंदा जिला के अंदर चोरी की घटनाएँ लगातार बढ़ते जा रहा है। चोर अपने अपने तरीके से नए नए नुस्खे निकाल कर चोरी का घटना का अंजाम देते हैं। आप आए दिन अखबार या टेलीविज़न या अन्य सोशल मीडिया के ज़रिए सुनते हैं कि चोरी की वारदात हुई है। कभी बाइक की चोरी हो, कभी साइकिल की चोरी हो या घर में प्रवेश कर चोरी। एक नया टेक्निक अपनाए थे कि सोना चांदी एवं डिलीवर्स की चोरी करते थे। अब तो चोर इतना हो गया है कि मुख्य बाजारों में चोरी करने लगे हैं। आज बातचीत कर रहे हैं कि हिलसा शहर के योगीपुर रोड स्थित एक आभूषण दुकान में चोरी इसी सप्ताह में हुआ था और गैस कटर से काट कर चोरी किया गया था। वैसा ही ताज़ा मामला शनिवार के दिन प्रकाश में हिलसा मंडल के चंडी में आया है, जहां एक आभूषण दुकान में शटर वैसे ही जिस प्रकार हिलसा में चोरी हुआ था उसी प्रकार अब चंडी में किया गया है। सेम उसी तरीके से गैस शटर से दुकान का शटर काटा गया है और अज्ञात चोर दुकान में प्रवेश किए हैं। फर्क इतना है कि हिलसा में जब चोरी हुआ था तो साठ से पैंसठ हजार रुपए की सामग्री की चोरी किया गया था, लेकिन शनिवार को जो मामला चंडी में प्रकाश में आया है वहां पर करीब बताया जा रहा है कि सात से आठ लाख रुपए का आभूषण की चोरी किया गया है। इस विषय पर दुकानदार संचालक के द्वारा चंडी थाना में पहुंचकर एक आवेदन भी दिया गया है। दुकानदार संचालक बताते हैं कि प्रत्येक दिन की भांति शुक्रवार को भी अपने दुकान का शटर लगाकर ताला लगाकर घर गए थे और शनिवार की सुबह जब जानकारी मिला कि आपका दुकान का शटर कटा हुआ है, लोग हक्के बक्के रह गए। कहीं ना कहीं प्रशासन पर यह उंगली उठता है कि गश्ती का सवाल कि मुख्य बाजारों में अगर इस तरह की चोरियां हो रहा तो कहीं ना कहीं यह दुकानदारों के बीच में भय का माहौल बना हुआ है। प्रशासन की गश्ती का सवाल है, आखिरकार इस तरह की चोरियां अगर हो रही है तो सफलता पुलिस को क्यों नहीं लग रहा है? अब तक इस मामले को लेकर उद्भेदन नहीं हुआ है। हिलसा में जब चोरी हुआ था तो स्कॉट डॉग भी बुलाया गया था। अब चंडी में इस तरह की घटनाएं देखने को मिल रहा है, यानी दिन पर दिन इस तरह की घटनाएं बढ़ते ही जा रहा है। अब आगे क्या होगा वो तो भगवान भरोसे ही है।